दोस्तों, जैसा कि आप सबको पता ही होगा, इस समय अर्मेनिया और अजरबैजान में भयंकर युद्ध छिड़ा हुआ है, जिसकी वजह से हजारों की तादाद में लोगों की जान जा चुकी है। और दोनों देशों के बीच अगर ये युद्ध जल्द नहीं थमा तो आने वाले समय में विश्व युद्ध की कगार पर पहुंच जाएगा, क्योंकि दुनिया के कई देश इसे धार्मिक रंग में रंगने की कोशिश कर रहे हैं, जिनमें तुर्की और पाकिस्तान शामिल हैं। जबकि रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन दोनों देशों के बीच चल रही इस लड़ाई से काफ़ी चिंतित हैं, क्योंकि सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार पाकिस्तान ने अर्मेनिया से लड़ने के लिए अजरबैजान में अपने सैनिकों को उतार दिया है, जबकि तुर्की ने भी आतंकी संगठन I S I S के लड़ाकों को यहां पर भेज दिया है। और बताया जा रहा है कि तुर्की इन आतंकियों को एक हज़ार से लेकर पंद्रह सौ डॉलर सैलरी के रूप में दे रहा है ताकि अर्मेनिया से लड़ा जा सके। ऐसे में रूस की नज़र दोनों देशों पर टिकी हुई है। इसी बीच खबर है कि रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन और अर्मेनियाई प्रधानमंत्री निकोलियन पशीनानन के बीच फोन पर युद्ध को लेकर चर्चा हुई। इससे पहले रूस ने तुर्की से अर्मेनिया और अजरबैजान के बीच लड़ाई को समाप्त करने में मदद करने का आह्वान किया। हालांकि अभी मामला दूसरी तरफ जाता दिख रहा है, क्योंकि अर्मेनियाई रक्षा मंत्रालय ने मंगलवार को कहा कि उसके एक S U twenty five jet को अजरबैजान के ऊपर संचालित एक तुर्की एफ सिक्सटीन लड़ाकू विमान ने मार गिराया। हालांकि तुर्की और अजरबैजान ने रिपोर्ट का खंडन किया, लेकिन उसकी इस हरकत के बाद रूस खुद इस लड़ाई में कूद सकता है, क्योंकि जिस तरह मुस्लिम देशों का खलीफा बनने की चाहत रखने वाले तुर्की ने खुलकर अजरबैजान का पक्ष लिया है, उससे रूस और भी भड़क गया है। इसके अलावा तुर्की ने पिछले महीने अजरबैजान के साथ संयुक्त सैन्य अभ्यास किया था और अजरबैजान का समर्थन करने के लिए देश के भीतर एक सेना और एक वायुसेना अड्डे की भी स्थापना की है। ऐसे में देखा जाए तो रूस के राष्ट्रपति अर्मेनिया के समर्थन में अपनी सेना उतार सकते हैं, क्योंकि रूस ने अर्मेनिया से वादा किया है कि वह हर प्रकार के युद्ध में अर्मेनिया की सहायता करेगा और उसके नागरिकों की सुरक्षा करेगा। ऐसे में माना जाए तो अगर रूस ने अपनी सेना भेजी तो ये अजरबैजान की तरफ से लड़ रही तुर्की और पाकिस्तान की सेना से रूसी सेना की सीधी टक्कर होगी।